Hey guys, this is my case Well, कभी-कभी हम लोग अपने day-to-day life में इस तरीके के sentences को बोलते हैं जहाँ पर हम लोग काते हैं अगर उसका बस चलता तो आज ही कार खरीद लेता अगर उसका बस चलता तो वो मुझे मार देता अगर उसका बस चलता तो वो तुम्हारी मदद नहीं करता अगर उसका बस चलता तो वो तुम्हें जितने नहीं देता तो इस तरीके के sentences को English में बोलने के लिए कौन सा structure का यूज किया जाता है Let me tell you structure में सबसे पहले write करेंगे if if को write करने के बाद हम लोग लगाएंगे कोई subject subject कोई भी हो सकता है I, we, you, they, his, it, singular noun या polar noun उसके बाद लगाएंगे head और head को लगाने के बाद यहाँ भी आपको pronoun का धियान रखना पड़ेगा his, him, her, my, our, their इस तरीके के pronoun यदि subject I रहेगा तो my आएगा यदि subject V रहेगा तो our आएगा he आएगा तो him आएगा उसके साथ C के साथ हर आएगा D के साथ dear आएगा अगर कोई नाम आएगा लड़का singular रहेगा तो ही जाएगा अगर कोई लड़की रहेगी singular तो हर आएगा दो नाम आएगे plural तो उसके साथ dear आएगा उसके बाद हम लोग लाएंगे way और way को write करने के बाद एक कमा write करेंगे और कमा को लिखने के बाद हम लोग जो sentence लिखेंगे या तो उसको would plus verb का first form से बनाएंगे या नहीं तो would have के साथ verb का third form काने का मतलब है subject would plus b1 plus object या नहीं तो subject would have plus b3 plus object negative करेगा तो would के बाद note आजाएगा किस तरीके से इस structure को और भी बेतरीन तरीके समझने के लिए लेते हैं कुछ examples तो आज का पहला sentence है अगर उसका बस चलता तो वो आज ही कार खरीद लेता इस sentence के लिए बोलेंगे if he had his way he would have purchased a car today if he had his way he would have purchased a car today यहाँ पर हम बोट का भी उच कर सकते हैं next sentence अगर मेरा बस चलता तो मैं तुम्हें मार देता इस sentence के लिए बोलेंगे if I had my way I would have killed you if I had my way I would have killed you इस sentence का would have से क्यों बना क्योंकि इसका मतलब है मार दिया होता अगर मेरा बस चलता तो तो यह पर होता वाला sense आ रहा है next sentence अगर तुम्हारा बस चलता तो तुम मेरी मदद नहीं करते इस sentence के लिए बोलेंगे if you had your way you wouldn't help me if you had your way you wouldn't help me next sentence next sentence है अगर उसका बस चलता तो वो तुम्हें जीतने नहीं देता इस sentence के लिए बोलेंगे if he had his way he wouldn't let you win यदि आपको दिया होता का sense लाना हो तो आप बोल सकते हैं if he had his way he wouldn't help me let you win next sentence यदि उसका बस चलता तो वो तुम्हें खेलने नहीं देता इस sentence के लिए बोलेंगे if he had his way he wouldn't let you play hey guys this is related मैं आपको एक sentence देता हूं comment box में if you make any mistake then I'll correct it hey guys how did you find my video if you really like this video please like comment and subscribe and don't forget to share this video thanks for watching dear friends bye bye